नमस्कार दोस्तों, गुड इवनिंग, जय भीम। AmbedkarNama के 18वें एपिसोड में आप सबका स्वागत है। इस एपिसोड में हम प्रथम गोज गोलमेज सम्मेलन, फर्स्ट राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस से लेकर जो सेकंड राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस था, उस, उसके बीच जो घटनाक्रम हुआ उसके बारे में थोड़ा सा प्रकाश डालने की कोशिश करेंगे और इस एपिसोड का अंत Ambedkar के साथ गांधी की मीटिंग के साथ करेंगे और अगले एपिसोड में उस मीटिंग की में हुई बात पे विस्तार से चर्चा करेंगे। बहरहाल, राउंड टेबल की औपचारिक मीटिंग खत्म होने के बाद ब्रिटिश प्राइम मिनिस्टर ने भारत की समस्याओं का समाधान के लिए, भावी संविधान की तैयारी के लिए और स्वायत्त शासन के लिए आगे बढ़ने के लिए उन्होंने हर संभव प्रयास किया। इसी सिलसिले में ब्रिटिश प्रधानमंत्री की बेटी ने एक दावत का आयोजन किया, रात्रि भोज, भोज का आयोजन किया, जिसमें बड़ौदा महाराज, डॉक्टर Ambedkar, जिन्ना, तांबे, सर मिर्जा इस्माइल सहित कई गणमान्य विशिष्ट लोग शामिल हुए। बातचीत का दौर चला, लेकिन नतीजा कुछ नहीं निकला और समस्या का समाधान नहीं हो पाया। इसके पहले, जैसा कि पहले एपिसोड में हमने बताया था कि Dr Ambedkar जो माइनॉरिटी सब कमेटी थी उसके मेंबर थे और उसी इस हैसियत से उन्होंने पूरा मेमोरेंडम तैयार किया था। तो <clears throat> उस मेमोरेंडम के आखिरी पैराग्राफ में उन्होंने स्पष्ट रूप से लिखा था कि माइनॉरिटी और डिप्रेस क्लास के लोग के लोग अपने मांगों को लेकर कटिबद्ध हैं और न्यायसंगत तरीके से उनकी मांगों को अगर नहीं स्वीकार किया गया, नहीं माना गया, तो भविष्य में भारत के स्वशासन और कोई भी संविधान बनने की स्थिति जब होगी तो हम उसको नहीं माने मानेंगे। मतलब यहाँ पे Ambedkar बहुत ही अडिग नहीं है, कहते हैं कि हमारी मांगों को न्यायसंगत तरीके से सुना जाना चाहिए, अन्यथा हम लोग किसी भी संविधान का विरोध करें, ऐसे संविधान का विरोध करेंगे। Ambedkar ने ब्रिटिश हुकूमत को चेताया भी। उन्होंने कहा कि यदि आप मताधिकार को सीमित करेंगे, उस पर कोई कंडीशन लगाएंगे कि चाहे ज़मीन का, चाहे प्रॉपर्टी का, किसी भी तरह का कंडीशन, तो एक तरीके से ये अस्पृश्यों के साथ धोखा होगा और आप हमें उन्हीं के हवाले छोड़ देंगे जिनकी दिलचस्पी हमारे किसी भी कल्याण में नहीं है, अर्थात जो लोग हमें दबाते हैं उसी के भरोसे, उसी के हवाले हमें छोड़ देंगे। तो यहाँ इंपॉर्टेंट बात जो मार्क करने की है कि Dr Ambedkar के लिए जो एडल्ट फ्रेंचाइजीज है, यूनिवर्सल फ्रेंचाइजीज, वो बहुत महत्वपूर्ण है। बार बार इस बात पे जोर देते हैं कि मताधिकार वयस्क होना चाहिए, उसमें कोई कंडीशन नहीं लगाया जाना चाहिए। खैर, Ambedkar के लगन और सक्रियता का अंदाज़ा इसी बात से लगाया जा, जा सकता है कि अपने लक्ष्यों की प्राप्ति के लिए, अस्पृश्य वर्ग के अधिकार के लिए वे दिन रात काम करते रहे। उन्होंने इंटरव्यू लिया, इंटरव्यू इंटरव्यू दिया, सूचना सप्लाई किया, यहाँ तक कि अस्पृश्यों की की समस्याओं से दुनिया को अवगत कराने के लिए जो ब्रिटिश पार्लियामेंट है उस उसके कुछ सांसदों की सभाओं को संबोधित भी किया। यहाँ दिलचस्प है कि आप देखेंगे कि इंग्लैंड में Dr Ambedkar उन्नीस सौ तीस इकतीस की बात मैं कर रहा हूँ, इसलिए क्रोनोलॉजी को ध्यान में रखना बहुत ज़रूरी है। कि दिलचस्प है कि इंग्लैंड में रहते वक्त इस समय Ambedkar कोई भी ऐसा अपॉर्चुनिटी था उसको गंवाना नहीं चाहते थे। उन्होंने हर अपॉर्चुनिटी का, हर अवसर का उपयोग किया अपने एजेंडा को आगे बढ़ाने के लिए, अस्पृश्यों को अधिकार दिलाने के लिए। मसलन उन्होंने विदेशी पत्र पत्रिकाओं में लेख लिखे, उन्होंने ज्ञापन दिया, प्रेस रिलीज दिया, लंदन में कई सभाओं को संबोधित किया और इन सब का एक ही उद्देश्य था कि अस्पृश्यों की असहाय और अमानवीय स्थिति से दुनिया को, बौद्धिक जगत को, विश्व पटल को अवगत कराना। इसलिए उन्होंने आह्वान किया कि मानवीयता के आधार पर इस समस्या का समाधान करना विश्व के बौद्धिक जमात की नैतिक जिम्मेदारी है। इस पे उन्होंने पूरे वर्ल्ड फोरम को अपील किया। ये इंपॉर्टेंट है यहाँ पे। Ambedkar के इस अथक और भगीरथ प्रयास का परिणाम यह हुआ कि विश्व पटल पर, विश्व जमात में, बौद्धिक जमात में को यह पहली बार पता चला कि भारत के अस्पृश्यों की स्थिति अमेरिका के निग्रो से भी बदतर है, खराब है। इसलिए Ambedkar की अपील पर ब्रिटेन के कुछ नेताओं और कुछ सांसदों का एक डेलीगेशन तैयार हुआ, जिन्होंने ब्रिटिश हुकूमत से अस्पृश्यों की स्थिति की जांच के लिए और उसका समाधान करने के लिए आग्रह किया, निवेदन किया।
ये पूरे प्रोसीडिंग में जब आप देखेंगे घटनाक्रम में तो एक दो तीन बात और स्पष्ट झलकती है। एक तो Ambedkar का डेप्थ नॉलेज, गहन अध्ययन, हार्ड वर्क और intellectual capacity, oratory, skilled oration, भाषण की दक्षता, कुशलता, तो इन सब मिलाकर Ambedkar की सारे चारित्रिक विशेषताओं को मिला दे तो उनका जो भाषण हुआ और जिस तरीके से वो आर्गुमेंट प्लेस कर रहे थे दुनिया के सामने, इसका उस अधिवेशन के अंदर और उसके बाहर और जो ब्रिटिश स्टेट्समैन थे उन पे बहुत ही सकारात्मक प्रभाव पड़ा और विभिन्न सर्कल्स में, इंटेलेक्चुअल सर्कल्स में इसकी चर्चा हुई। लेकिन याद रखिएगा कि मोहब्बत और नफरत साथ साथ चल रहा था। कुछ ऐसे भी मीडिया घराने थे, लोग थे जो Ambedkar के इस प्रयास से खुश नहीं थे, खुश नहीं थे। बहरहाल विभिन्न उप समितियों के रिपोर्ट्स की रिकॉर्डिंग के बाद 19 जनवरी 1931 को प्रथम गोल मेज सम्मेलन को स्थगित कर दिया गया। इसके बाद ब्रिटिश संसद में, ब्रिटेन की संसद में इस समस्या पे बहस शुरू हुई। इस डिबेट के दौरान एक व्यक्ति ने, जिसने बहुत ही निर्भीकता और निडरता के साथ भारत के अस्पृश्यों की आवाज़ उठाई, उनका नाम था इसाक फूट। इसाक फूट। उन्होंने कहा कि यदि हमने अस्पृश्यों की समस्याओं का समाधान नहीं किया तो their blood will cry against us, कि अगर हमने नहीं उनका समाधान किया तो उनकी लहू हमारे खिलाफ आग उगलेंगी, बोलेंगी। संभव है, वो आगे कहते हैं कि संभव है कि अभी वे असुरक्षित हों, लेकिन ये दिन हमेशा एक जैसा नहीं रहेगा, भविष्य में वे मजबूत होंगे। यदि इस धरती पर कहीं न्याय है तो सदा के लिए वे पीड़ित नहीं रहेंगे। इसलिए अगले 20 वर्षों में भारत की प्रगति इसी बात पर निर्भर करेगी, इसी बात से तय होगी कि आपने अस्पृश्यों की समस्याओं के समाधान के लिए क्या किया, आपने क्या प्रयास किए। यह भाषण जो है इसाक फुट साहब का, अगर देखें तो यह Ambedkar के लिए ट्रिब्यूट भी है, और ट्रिब्यूट के साथ साथ यह Ambedkar की स्ट्रैटेजिक विक्ट्री है, एक तरह से रणनीतिक जीत है कि जो कि ब्रिटिश जो हाउस ऑफ कॉमन्स हैं वहाँ पे भी भारत के अस्पृश्यों की आवाज़ गूंज रही थी कि अब मामला सिर्फ हिंदू और मुसलमान के बीच कम्युनल समस्या नहीं था, उसमें एक तीसरा एंगल जुड़ गया था कि आपको अस्पृश्यों की भी, डिप्रेस क्लास की आवाज़ भी सुननी पड़ेगी।
लंदन छोड़ने से पहले Dr Ambedkar ने अपने सचिव शिव तारकर, इनकी चर्चा मैं पहले भी कर चुका हूं, शिव तारकर को पत्र लिखकर अपना अनुभव साझा किया। उन्होंने लिखा, वो मैं पढ़ देता हूं, कि यद्यपि सम्मेलन के परिणाम को लेकर मैं दुविधा में था, सम्मेलन के परिणाम को लेकर मैं दुविधा में था, लेकिन मैं इस बात को लेकर आश्वस्त था कि इस सम्मेलन से भारत में स्वशासन की, सेल्फ गवर्नेंस की नींव पड़ेगी। तो इस दृष्टिकोण से यह सम्मेलन सफल रहा। लेकिन दूस-, दूसरे दृष्टिकोण से देखने पर इसकी बुनियाद, इस सम्मेलन की बुनियाद तोप की बजाय रेत के अंबार पर खड़ा लगता है, रेत के अंबार पर है। तो एक पैराडॉक्स था, वो कंट्राडिक्शन था, वो कंट्राडिक्शन था कुछ अस्पृश्यों को राइट्स को लेकर और एडल्ट फ्रेंचाइजीज को लेकर, ये सब, इसलिए वो, वो द्वंद्व को हाईलाइट कर रहे हैं इस चिट्ठी में। हालांकि यह सम्मेलन ज़्यादा प्रभावशाली नहीं था, लेकिन जहां तक अस्पृश्यों के अधिकारों का सवाल है, यह सम्मेलन अप्रत्याशित रूप से सफल भी हुआ, क्योंकि पहली बार अस्पृश्यों की आवाज लंदन से लेकर और दुनिया के तमाम पटल पे सुनी गई। इस दृष्टिकोण से यह सफल था। इस सम्मेलन की दो खास उपलब्धि रही फर्स्ट राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस की। जो पहली खास उपलब्धि रही कि एक आइडिया ऑफ यूनिफाइड इंडिया का डेवलपमेंट, एक एकीकृत भारत के विचार का विकास हुआ। ये पहला डेवलपमेंट था, क्योंकि जो राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस में राजे महाराजे भी थे वो सब फेडरल स्ट्रक्चर के अंदर आना चाहते थे। तो एक भारत जिसकी मानचित्र आप देख रहे हैं, मतलब उस समय तो इंडिया और पाकिस्तान बांग्लादेश को इंक्लूड कर लीजिए, तो यूनिफाइड इंडिया का पूरा कॉन्सेप्ट इस कार्यक्रम में उभरा। दूसरा जो इंपॉर्टेंट उपलब्धि इसका रहा वो था कि दलित असर्शन, डिप्रेस क्लासेस का असर्शन, कि Ambedkar के नेतृत्व में डिप्रेस क्लास के राजनीतिक नेतृत्व का उदय और इसके साथ साथ विश्व पटल पे अस्पृश्यों से जुड़ी समस्याओं का रखा जाना, ये इंपॉर्टेंट था। यद्यपि राजनीतिक स्तर पे सहमति नहीं बनी डिफरेंट समुदाय के नेताओं के बीच, परंतु इसका कारण यह भी हो सकता है कि भारत की उस समय जो सबसे ताकतवर प्रभावशाली पार्टी थी वो थी कांग्रेस, और कांग्रेस ने इस सम्मेलन का बहिष्कार किया था। उसमें शामिल प्रथम गोलमेज सम्मेलन में, फर्स्ट राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस में कांग्रेस शामिल नहीं हुई थी। इसलिए जो पॉलिटिकल सॉल्यूशन था समुदायों के बीच, वो इस कॉन्फ्रेंस के माध्यम से नहीं हो पाया। बहरहाल इस कार्यक्रम के बाद 27 फरवरी 1931 को Ambedkar मुंबई लौटे और Ambedkar के जीवन काल में ही Ambedkar सेवा दल नाम का संगठन बन गया था। तो Ambedkar सेवा दल द्वारा उनका भव्य स्वागत किया गया मुंबई में। आते आते उन्होंने टाइम्स ऑफ इंडिया को एक लंबा इंटरव्यू दिया और इस इंटरव्यू में जो दो प्रमुख बातें मैं आपको बता देता हूं कि उन्होंने कहा कि यह यह जो अधिनियम आ रहा है ये गैर प्रजातांत्रिक है, अनडेमोक्रेटिक है। क्यों? क्योंकि इसमें रेस्ट्रिक्टेड फ्रेंचाइजीज का प्रावधान है, सीमित मताधिकार का प्रावधान है, इसमें कुछ कंडीशन के साथ मताधिकार मिलेंगे। कि हम लोगों ने एडल्ट फ्रेंचाइजीज के लिए, वयस्क मताधिकार के लिए संघर्ष किया था, लेकिन इस संघर्ष में हम फेल हो गए, हम असफल हो गए। उन्होंने अपने इंटरव्यू में गांधी के जो अनुयायी थे उनको चुनौती देते हुए कहा कि उनके सविनय अवज्ञा आंदोलन में आगे समर्थन देने से पहले एक बार गांधी जी से पूछ तो लो कि वयस्क मताधिकार पर उनके क्या, उनका क्या ओपिनियन है, उनकी राय क्या है। ये उन्होंने चुनौती दिया था। लंबा इंटरव्यू आप देख सकते हैं। भारत की आज़ादी की पूरी लड़ाई में और उसमें जो सबसे बड़ी समस्या थी वो थी कम्युनल क्वेश्चन। कम्युनल क्वेश्चन और इसको सॉल्व किए बगैर भारत की मुक्ति का समाधान नहीं हो सकता था। दुर्भाग्य से अनफॉर्चुनेटली जो फर्स्ट राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस है उसमें इसका समाधान नहीं हो पाया। ठीक इसी समय ठीक इसी समय ये सब घटनाक्रम एक साथ चल रहा है, स्टोरी इंटरलिंक्ड है। सेकेंड राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस के डेलीगेट्स प्रतिनिधियों के नाम की घोषणा हुई। आप पेज नंबर देखेंगे तो बहुत सारे लोगों को नाम मिलेगा। वॉल्यूम 17 पार्ट 1, उसके आप 95 ऑनवर्ड्स पेज देखेंगे तो उसमें आपको सारे डिटेल्स आपको मिलेंगे। कि उसी समय घोषणा हुई कि सेकेंड राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस में कौन-कौन लोग जाएंगे। पहले अगर आप गोलमेज सम्मेलन का ध्यान रखेंगे तो Ambedkar को उसमें जो फेडरल स्ट्रक्चर कमेटी थी, जो संघीय संरचना समिति थी, उसमें Ambedkar को नहीं रखा गया था। इसका कारण यह था कि Ambedkar का जो भाषण था वो बहुत ही क्रांतिकारी था, इसलिए जो ब्रिटेन के अधिकारी थे, रूलिंग एलिट थे, उससे नाराज हो गए, इसलिए उनको फेडरल स्ट्रक्चर में नहीं रखा गया। लेकिन इस बार वैसी बात नहीं थी, इस बार Ambedkar को फेडरल स्ट्रक्चर में रखा गया। और यह कमेटी उस समय सेकंड राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस की सबसे इंपॉर्टेंट कमेटी थी, क्योंकि इसको।
भारत का भावी संविधान तैयार करना था। तो ये Ambedkar को जब नॉमिनेट किया गया उसमें, तो आप देखेंगे कि दुनिया भर से, लंदन से और भारत से तमाम उनको जो है बधाई संदेश मिलने लगे, तांता लग गया। अखबारों ने बधाई देने के साथ साथ रातों रात उन्हें स्टार बना दिया, उन्हें देशभक्त, कट्टर राष्ट्रवादी, प्रखर वक्ता, बुद्धिजीवी, निर्भीक साहसी नेता इत्यादि विशेषणों से नवाज नवाज दिया गया। और दिलचस्प है कि इस जो प्रशंसा के जो खबर लिखे जा रहे थे, बनाए जा रहे थे, उसमें वैसे अखबार भी थे जो Ambedkar के सामाजिक सुधारों के विरोधी थे। जैसे कोलाबा समाचार, वो Ambedkar के सोशल रिफॉर्म के विरोधी थे, लेकिन उन्होंने भी तारीफ की। तो कुछ प्रमुख अखबार उस समय के जिन्होंने Ambedkar के तारीफ में खबर चलाई, उसके नाम है Colaba Samachar, the Indian Daily Mail, the Sunday Chronicle, Kesari. Kesari ने आपको याद होगा कि विज्ञापन देने के बावजूद मूक न्याय का विज्ञापन उन्होंने नहीं निकाला था, बाल गंगाधर तिलक चलाते थे। फिर Journal of Servant of Indian Society, the Free Press Journal इत्यादि, इसमें काफ़ी खबर छपी है। अब देखिए इस समय तक यह तय नहीं था, 1932 के शुरुआत में, 1931 के बीच की बात हो रही है, जुलाई अगस्त की बात हो रही है। इस समय तक यह तय नहीं था कि गांधी इस सम्मेलन में शामिल होंगे या नहीं होंगे। उनकी एक तरह से रहस्यमयी चुप्पी थी, चुप थे वो। तो सबकी निगाहें गांधी की ओर बॉम्बे के मालाबार के मणि भुवन पे टिकी हुई थी। और इस बीच गांधी जो है Ambedkar को चिट्ठी लिखते हैं 6 अगस्त को और कहते हैं कि मैं आपके यहाँ आकर आपको मिलना चाहता हूँ। Ambedkar साहब बोले कि नहीं, हम ही आकर आपसे मिलेंगे। और Ambedkar गांधी की मुलाकात 14 अगस्त को 1931 को होती है और ये Ambedkar गांधी की पहली मुलाकात थी। इस मुलाकात में क्या हुआ, क्या बात हुई, इसकी चर्चा करेंगे अगले एपिसोड में, उसका इंतज़ार कीजिए और उसमें विस्तार से बताएंगे कि क्या-क्या प्रश्न, वार्तालाप दोनों के बीच क्या हुआ अगले एपिसोड में। तो इसका इंतज़ार कीजिए, नेक्स्ट एपिसोड में आपको इसी पे चर्चा करेंगे। शुक्रिया साथियों, जय भीम। यदि आपको ये विमर्श अच्छा लग रहा है, लग रहा है कि मैं मन की बात नहीं काम की बात कर रहा हूँ, तो कम से कम इस वीडियो को Like कीजिए, कमेंट कीजिए, शेयर कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को पहुंचाइए।
तभी जाकर जो हम लोग मेहनत कर रहे हैं उसका लाभ ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंच पाएगा। साथियों, मैं यूट्यूब के अलावा फेसबुक पे भी हूँ, रतन लाल टाइप करेंगे वहाँ मिलेंगे। उसके अलावा मैं ट्विटर पे हूँ रतन लाल सेवेंटी टू, और इंस्टाग्राम पे भी हूँ डॉक्टर डॉट रतन डॉट लाल, तो वहाँ भी आपसे मुलाकात हो सकती है। ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना और बेल बटन दबाना ना भूलें। शुक्रिया साथियों, जय भीम। कल फिर मुलाकात होगी। शुक्रिया।